आप अपने तबस्वम टॉकीज को जरूर कीजिए, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबा ना भूलिएगा अदाब, नमस्कार, सच्छे अकाल दोस्तों मैं हुशांग गोविल, तबस्वम जी का बेटा और आप देख रहे हैं तबस्वम टॉकीज अब तब जैदेल की बेकारी ने आँख उठा कर हमारी कामियाभी का जंड़ा दीख लिया होगा दीखी जो हमारी म्यूजिक कमपनी ने म्यूजिक मार्केट के सीने पर कार दिया है दोस्तों आज जिस एक्ट्रिस के मैं बात कर रहा हूँ उनकी माँ अपने वक्त की मशूर एक्ट्रिस थी उनकी बेटियां भी एक्ट्रिस हैं और वो खुद भी एक्ट्रिस हैं और वो है दे प्यूटिफल गॉजियस मुन मुन सेरी आज तुमसे माफी मांगने नहीं तुम्हें माफ करने आएं तुम ये कैसे भूल गए कि म्यूजिक डिरेक्टर जैदेव आनंग की आउकात माला की काम्याभी के खिलाफ खड़े होने की गलती नहीं कर सकती हमारी आवाज पब्लिक के कानों की लत्त बन चुकी है 28 मार्च 1954 में मुनमुन सेन पैदा हुई थी कॉलकटा में एक बेंगॉली हिंदू परिवार में उनके पिता का नाम था दीबानाथ सेन और वो कॉलकटा के बहुत बड़े बिस्निसमेन थे और अफकोर्स ये तो सभी जानते हैं कि उनकी मा का नाम था सुचित्रा सेन जो हिंदी और बेंगॉली फिल्म्स की सुपर स्टार थी और दोस्तों ये बताना बहुत ज़रूरी है कि मुनमुन सेन अपने माबाप की एक लौती बेटी हैं और उनका असली और पूरा नाम है श्री मती सेन। मुनमुन सेन ने अपनी स्कूलिंग की लोराटो कॉर्वेंट शिलोंग से और उन्होंने अपनी डिग्री हसल की सौमवेल कॉलेज औक्सफर्ड से मुनमुन सेन पच्पन से ही हीरोन बनना चाहती थी वो अपनी मा से बहुत इंप्रेस थी लेकिन उनकी मा सुचितर सेन नहीं चाहती थी कि वो एक्टिंग करें वो चाहती थी कि मुनमुन सेन पढ़ाई लिखाई करें और मुनमुन सेन ने ऐसे ही किया पड़ाई लिखाई complete करने के बाद मुनमुन सेन की मा ने उनकी शादी कर दी 1978 में और दोस्तो हम आपको यह बता दे के मुनमुन सेन की mother-in-law यानी ईला देवी जैपूर की महरानी गाहितरी देवी जी की बड़ी बहन थी मुनमुन सेन के पती का नाम है भरत देव वर्मा और उनकी दो बेटिया है राइमा सेन और रिया सेन दोस्तो हम आपको बता दें कि मुनमुन सेन की पहली फिल्म का नाम था अंदर बाहर जो आई थी 1984 में और उस फिल्म में उनके ऑपोजिट थे जैकी श्रॉफ आपको फ्यूज पीप करना आता है फ्यूज जी अजामत याई चली गई है और क्या है कि घर में कोई नहीं है अच्छा जी चलिए इस फिल्म में मुनमुन सेन का काम लोगों को बहुत पसंद आया और इसके बाद उन्होंने कई फिल्में साइन कर ली जैसे मुसाफिर जाल वो फिर आएगी और अंडरेड डेज देवी देखता जो अज़िए चलिए और प्र आएगी और अज़िए अज़िए नेज़िए कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा है. कहां से खरीदा? कहीं से भी हो. पर उस दुकान में सिर्फ एक एपीस था. तो मुझे जलाने की क्या ज़रत थी? क्यो? और ने तो क्या? लाने था तो दो पीस लेकर आती साथी. यह क्या बच्पना है? मुनमुन सेन कहती है के मेरी फेवरिट सिंगर है लता मंगेशकर जी. और मैं बहुत खुश नसीब हूँ के लता जी की होम प्रोडक्शन में मुझे काम करने का मौका मिला. और वो फिल्म थी लेकिन जवाय थी 1991 में. मुनमुन सेन ने कई रीजनल फिल्मों में भी काम किया है जैसे मल्यालम, कनड़ा, तामिल और तलगो. दोस्तों ये बताना बहुत जरूरी है कि मुनमुन सेल एक्टर्स होने के अलावा एक बहुत अच्छी पेंटर भी है और उन्हें बकाइदा पेंटिंग की तालीम हासिल की है मशूर पेंटर जामनी रॉइस से इसके अलावा उन्होंने पॉलिटिक्स में भी अपना हाथ अज आप भी रहीं दोस्तों हम आपको पहले ही बता चुकिया उनकी दो बेटियां है रिया सेन और रैमो सेन और वो दोनों अपनी नानी और मा के नक्ष कदम पर चल रही है और दोनों अच्छी एक्टरिस भी है मुनमुन सेन आजकल फेल्मों में भी काम कर रही है सोशल वर्क भी कर रही है और बच्चों को पेंटिंग्स करना भी सिखाती है तो दोस्तों ऐसी बाते भी मैं आपके साथ शेर करता रहूंगा आप बस देखते रहें तब सुम तौकीज करते रहें यह लाइक शेर और सब्सक्राइब